कैलाश परवत के रहस्यमाईक शेत्र में, जहां की हवा दिव्यता से भरी हुई है और प्राचीन भजनों की गूज है, परम तपस्वी भगवान शिव ने गहन शांती में ध्यान लगाया। एक दिन जब दिव्य प्राणी श्रधा में रित्य कर रहे थे, ब्रहमांड पर अज्यान नामक अंधकार की छाया मंदरा रही थी। प्रित्वी पर मनुश्यों की पीडा को देखते हुए, शिव ने हस्तक शेप करने का दिर नहीं लिया। दिव्य निरित्य तांडव पर निकल पड़े। शिव का संकल्प अटर रहा। हर कदम के साथ उन्होंने विप्रीत परिस्थितियों पर विजय प्राप्त की बाधाओं को सीधियों में बदल दिया। उनका निरित्य केवल एक शारिरिक अभिव्यक्ति नहीं था बलकी दृड़ता और आत्मखोज का एक गहरा सबक था। ब्रहमांड ने शिव के निरित्य को प्रकट होते देखा और प्रत्येक गती के साथ एक नए युक्का उदे हुआ। जैसे ही उसने चक्कर लगाया, आकाश गंगाय पैदा हुई, जैसे ही उसने मुहर लगाई, दुनिया ढह गई। ब्रहमांडी उर्जा उनमें प्रवाहित हुई और उनके निरित्य के फलस्वरूप एक सामन जस्यपूर्ण संतुलन बहाल हुआ। देवता, देविया और दिव्यप्राणी कृतग्यता से भर गए। शिव के निरित्य ने न केवल अज्ञान को पराजग किया था, बलकि इसे चाहने वालों को आत्म ज्ञान का मार्ग भी दिखाया था। निरित्य इस बात की याद दिलाता था, कि चुनौतिया हमें तोडने के लिए नहीं बलकि हमें शक्ती और ज्ञान से परिपूर्ण बनाने के लिए हैं। शिव की विजय की कहानी प्रिथवी पर परीक्षणों का सामना करने वाले मनुश्यों के लिए एक शाश्वत प्रेणा बन गई। यह उन लोगों के दिलों में गूंजता है, जिन्हें विप्रीत परिस्थितियों से उबरने के लिए ताकत की आवश्शक्ता होती है। शिव के ब्रहमांडिय नरित्य के बाद शांती की एक नई भावना ने ब्रहमांड को ढख दिया। हाला कि जैसे जैसे समय नदी की तरह बहता गया, अराजकता की गूंच फिर से उभरने लगी। हमेशा सतर्क रहने वाले शिव ने संतुलन को लगातार बनाए रखने की आवश्शक्ता को पहचाना। ध्यान में गहराई से शिव को एसास हुआ की सद्भाव बनाए रखने की कुंजी उनके नरित्य के ज्यान को नश्वर्क्षेत्र में प्रदान करने में नहित है। और उनकी आँखों से वही ब्रहमांडिय उर्जा उत्सर्जित हो रही थी जिसने उनके दिव्यन रित्य को बढ़ावा दिया था। उन्होंने द्रिडता, लची लापन और आत्मबोध का सार उन लोगों के साथ साजा करना चुना जो धार्मिक्ता का मार्ग चाहते थे। एक दिन रुद्र का सामना अर्जुन नाम के एक युवा द्रिड निश्चेई मूर्तिकार से हुआ। अर्जुन को अपने कलात्मक प्रयासों में कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा और अपनी प्रतिभा के बावजूद वह अपने सपनों को छोड़ने की कगार पर थे। अर्जुन की आखों में निराशा देखकर रुद्र ने एक महत्वपूर्ण सबक देने का अफसर पहचाना। अर्जुन की असाधारन रचना की खबर दूर दूर तक फैल गई जिसने राजाओं विद्वानों और सत्य के साधकों का ध्यान आकरशिक किया। उनकी शिक्षाओं के प्रभाव से संतुष्ट होकर रुद्र ने दूसरों को आत्मसाक्षातकार के मार्ग पर मार्ग दर्शन करते हुए अपनी यात्रा जारी रखी। शिव की विजय की विरासत पीधियों से चली आ रही कला, कहानियों और शिक्षाओं के माध्यम से जीवित रही। अर्जुन की मूर्ती लची लेपन का प्रतीक बन गई, द्रेड़ता की परिवर्तनकारी शक्ती का प्रमान, उस ब्रहमांडिय नृत्य की प्रतिध्वनी जिसने ब्रहमांड में संतुलन बहाल किया था। और इसलिए द्रेड़ता के नृत्य ने अपनी शाश्वत लए जारी रखी, एक कालातीत अनुस्मारक की हर चुनौती के भीतर विजय के बीज उन लोगों की प्रतीक्षा कर रहे थे, जिन्होंने जीवन के तूफानों के माध्यम से नृत्य करने का साहस किया। शिव की विजय की कहानी अब न केवल सितारों में बलकि उन लोगों के दिलों में भी अनकित हो गई थी, जिन्होंने अपनी सांसारिक यात्रा में द्रिड़ता के नृत्य को अपनाया था। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक वस सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट में बताएं कि आप आगे किस प्रकार की वीडियो देखना पसंद करेंगे। इससे हमें नई वीडियो बनाने के लिए बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है।